The exam wire में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हरियाणा सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 2021 सामान्य अध्ययन का प्रश्न पत्र जो आज संपन्न हुआ है 29 अक्टूबर 2022 को। जैसे कि आप जानते हैं, हरियाणा सिविल सेवा का प्री एग्ज़ाम जो था वो री एग्ज़ाम था, पुनः एग्ज़ाम हुआ था, उसी का ये मेन पेपर है, ठीक है, जनरल स्टडी का। और यहाँ जनरल स्टडी का एक ही पेपर होता है, 200 अंकों का, समय सीमा 3 घंटे है, ठीक है। चलिए देखते हैं question number one. Question number one East India Company से पूछा गया है। ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यावसायिक हितों से शुरुआत करके ब्रिटिश साम्राज्य ने भारत को अपने कब्जे में कर लिया। इस मौन आक्रमण को रोकने में भारत की असफलता के पीछे मुख्य कारण क्या है? From business and trade interest of company called East India Company, the British Empire annexed India into its fold. What are the main reasons for India's failure to stop the silent invasion? Question number second है, जो कि बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया है। Many Indian and multinational companies are running into the villages because this massive and rural market can only save the economy of our country. Discuss करना है। बहुत सारी भारतीय और बहुराष्ट्रीय कंपनियां गांव की तरफ भाग रही हैं क्योंकि गांव का व्यापक बाजार ही एकमात्र हमारे देश की अर्थव्यवस्था को बचा सकता है। चर्चा करनी है। छः अंकों का ये प्रश्न था। और क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है वो डी आई से पूछा गया है, डाटा इंटरप्रिटेशन से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं। यहाँ पर गुप्त काल के महत्वपूर्ण साहित्यिक योगदानों की व्याख्या करनी है आपको। Explain the important literary contribution of Gupta period. आपको बता दें, यूपीपीसीएस मुख्य परीक्षा 2022 में भी गुप्त काल से संबंधित प्रश्न पूछा गया था और यूपीएससी द्वारा कंडक्टेड सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 2022 में हिस्ट्री ऑप्शनल में भी और जनरल स्टडी में भी गुप्त काल से संबंधित प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो एथिक्स से पूछा गया है, ठीक है। प्रशासनिक जवाबदेही को शामिल करने में शिकायत निवारण तंत्रों ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। विशिष्ट उदाहरणों के साथ अपने तर्क की व्याख्या करनी है, ठीक है। Grievance redressal mechanism है played a vital role in improving administrative accountability. Justify your argument citing specific examples. Question number six है, discuss the role of public interest litigation in expanding the civic political rights of citizens. नागरिकों की नागरिक राजनैतिक अधिकारों को प्रसारित करने में जनहित याचिकाओं की भूमिका की व्याख्या करनी है। इंडियन पॉलिटी से क्वेश्चन है और अच्छा और आसान प्रश्न पूछा गया है, छः अंकों का। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल के वर्षों में भारतीय बैंकिंग क्षेत्र में अनर्जक संपत्तियों के संचयीकरण, ठीक है, अनर्जक संपत्तियों के संचयीकरण जिसे कहा जाता है accumulations of non performing assets, जिसे एनपीए कहा जाता है, ठीक है, के पीछे मुख्य कारक क्या हैं ये आपको बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है, भारत के आर्थिक विकास में सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों की भूमिका की व्याख्या करनी है। बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा गया है। Briefly explain the role of MSMEs in India economic growth. इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत की परमाणु नीति पर चर्चा करें। इसके प्रथम इस्तेमाल नहीं नीति पर उदीयमान बहसों का विश्लेषण करना है। Discuss India's nuclear doctrine and analyse the emerging debates on its no first use doctrine. जो भारत की नीति है, ठीक है, वो नो फर्स्ट यूज डॉक्ट्रिन है। भारत परमाणु बम का, ठीक है, पहले इस्तेमाल नहीं करेगा, ठीक है, जवाब देगा उसका, ठीक है, इस पर ही आपको विश्लेषण करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन है, श्रीलंका में वर्तमान आर्थिक विपदा के कारणों का पता करना है। जो भी श्रीलंका में वर्तमान हालात हैं, ठीक है, उस पर आपको कारणों का पता लगाना है कि ऐसा वहाँ पर क्यों हुआ है, ठीक है। छः अंकों का ये प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखेंगे, इंडियन पॉलिटी से क्वेश्चन पूछा गया है, तृतीय स्तर इस सरकार के रूप में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधनों के प्रभावों का आलोचनात्मक विश्लेषण करना है। विभिन्न राज्यों के उदाहरणों द्वारा अपने उत्तर का समर्थन करना है। चौदह अंकों का प्रश्न है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, मध्यकालीन इतिहास से अकबर ने मनसबदारी प्रथा की शुरुआत क्यों की, इसके द्वारा मुगल प्रशासन में लाए गए परिवर्तनों की चर्चा करनी है, ठीक है। यदि मनसबदारी पर आपने विस्तार से पढ़ा है तो आप इस पर अच्छे से लिख सकते हैं, ठीक है। Why did Akbar introduce Mansabdari system? Discuss it with the change it brought about the about in Mughal administration. Question number thirteen है, कोविड नाइन्टीन से संबंधित आसान प्रश्न पूछा गया है। कोविड नाइन्टीन महामारी के खतरों से निपटने के लिए भारत सरकार द्वारा उठाए गए कदमों की व्याख्या करनी है, ठीक है। इस समस्या से निपटने में आने वाली चुनौतियों से निपटने के लिए आवश्यक मुद्दों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखेंगे, जलवायु परिवर्तन से पूछा गया है, जलवायु परिवर्तन वार्ताओं से संबंधित चुनौतियों की व्याख्या करनी है। कोप 26 ग्लासगो के दौरान विकसित और विकासशील राष्ट्रों के बीच परस्पर विरोधी दृष्टिकोणों का आकलन करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, कार्यपालिका को नियंत्रित करने के लिए संसदीय कार्यपालिका प्रणाली ने विधायिका को कई अधिकार दिए हैं। साथ ही ये भी स्पष्ट करना है कि कार्यपालिका को नियंत्रित करना क्यों आवश्यक है, ठीक है। The parliamentary system of executive vests many powers in in the legislature for controlling the executive. Elucidate also why it is so necessary to control the executive. fourteen marks का ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखेंगे, प्रतिरक्षा और सामरिक क्षेत्रों में भारत रूस सहयोग का आकलन करना है, ठीक है। Indo Russian collaboration in defence and strategic areas. और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, सहकारी संघवाद पर। हाल ही के वर्षों में सहकारी संघवाद की अवधारणा पर लगातार बल दिया गया है। वर्तमान ढांचे की कमियों को प्रमुखता से दिखाएं और ये भी बताएं कि सहकारी संघवाद इन कमियों का मुकाबला कैसे करेगा। The concept of cooperative federalism has been increasingly emphasized in recent years. Highlight the drawbacks in the existing structure and the extent to which the cooperative federalism would answer the shortcomings, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन पूछा गया है, critically examine India China relation in view of recent Galwan valley clash. हालिया गलवान घाटी संघर्ष के परिप्रेक्ष्य में भारत चीन संबंधों की आलोचनात्मक जांच करनी है, ठीक है। गलवान घाटी में जो क्लैश हुआ था उससे संबंधित ये प्रश्न पूछा गया है। आप जानते हैं चाइना के जो ट्रूप्स थे वो इंडिया में गलवान घाटी में आ गए थे भारत की सीमा में, ठीक है, और उससे जो है क्लैश हो गया था दोनों सेनाओं के बीच में।
उसको ध्यान में रखते हुए आपको जो है इंडिया चाइना रिलेशन पर आलोचनात्मक जांच करनी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारत की समुद्री सुरक्षा के लिए हाल ही में कमीशन किए गए आईएनएस विक्रांत के महत्व पर एक संक्षिप्त टिप्पणी आपको लिखनी है। साथ ही भारतीय नौसेना के स्वदेशीकरण के महत्व को भी आपको बताना है, ठीक है, जैसा कि भारत सरकार का प्रयास भी है। क्वेश्चन नंबर 20 जो कि आखिरी है, प्रवासी शासन के दौरान विभिन्न भू राजस्व निपटानों ने कृषि के वाणिज्यीकरण के विकास में कितना योगदान दिया और ग्रामीण समाज पर इसका क्या प्रभाव पड़ा था, ठीक है। How far did various land revenue settlements lead to the growth of commercialization of agriculture during the colonial rule and its impact on the rural society, ठीक है। तो ये थे जनरल स्टडी से संबंधित 20 क्वेश्चन। हरियाणा सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 2021 जो आज संपन्न हुआ है 29 अक्टूबर 2022 को। सेकंड सीटिंग में हिंदी का पेपर भी होगा, वो भी आप अवश्य देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी अवश्य कर लीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।